बातियों, नितिस्टी के नेत्रुत्व में बिहार में गाउं गाउं पानी पहुंचाने के लिए बहुत प्रसंसुनिये काम हो रहा है। चार-पांच साल पहले बिहार में सिर्फ दो प्रतिशत घर पीने के साफ पानी की सप्लाई से जुड़े थे। आज ये आंकड़ा बढ़कर सतर प्रतिशत से अधिक हो गया है। इस दोरान करीब करीब डेड़ करोड घरों को पानी की सप्लाई से जोड़ा गया है। नितिश जी के इस अभ्यान को अब जल जीवन मिशन से नई ताकत मिली है। मुझे जानकारी दी गई है कि कोरोना के इस समय में भी बिहार में करीब 60 लाख घरों को नल से जल मिलना सुनिश्चित किया गया है। ये वाकई बहुत बड़ी उपलब्दी हैं। ये इस बात का भी उदारन है कि इस संकट काल में जब देश में लगभग सब कुछ थम गया था। तब भी हमारे गावों में किस तरह एक आत्म विश्वात के साथ काम चलता रहा। ये हमारे गावों की ही ताकत है कि कोरोना के बावजूत अनाज हो फल हो सबजिया हो दूद हो जो भी आवश्रक चीज़े थी मंडियों तक डेरियों तक बिना किसी कभी तकलीप के बिना वो आता ही रहा। लोगों तक पहुंचता ही रहा। साथ क्यों इस दवरान अन्न उत्पादन हो फल उत्पादन हो दूद का उत्पादन हो हर प्रकार से बंपर प्रदावर हुई है। यही नहीं सरकारों ने डेरी उद्योग ने भी इस मुश्किल परिस्तिती के बावजूद रिकॉर्ड खरीद भी की है। PM किसान सम्मान निदी से भी देश के 10 करोड से ज़्यादा किसानों के बैंक खातों में सीधा पैसा पहुँचाया गया है। इस में करीब करीब 75 ला किसान हमारे बिहार के भी हैं। साथियों, जब से ये योजना शुरू ही हैं, तब से अब तक करीब 6,000 करोड रुपिये बिहार के किसानों के बैंक खातों में जमा हो चुके हैं। ऐसे ही अनेक प्रयासों के कारण गाउं पर इस वैश्विक महामारी का प्रभाव हम कम से कम रखने में सफल हुए हैं। ये काम इसलिए भी प्रसंस नहीं हैं क्योंकि बिहार कोरोना के साथ साथ बाड की विभीश का भी बहादूरी से सामना कर रहा है। साथियों करोना के साथ साथ भारी बरसात और बाड के कारण बिहार समेत आसपाक्षेक्षित्रों में जो स्तिती बनी हैं। उससे हम सभी भली भाती परिचित हैं। राज्य सरकार और केंद्र सरकार दोनों का प्रयास हैं कि राहत के कामों को तेज गती से पूरा किया जाए। इस बात पर बहुत जोर दिया जा रहा है कि मुप्त राशन की योजना और प्रदान मंत्री गरीब कल्यार रोजगार अभियान इसका लाप बिहार के हर जरुरत मन साथी तक पहुँचे। बाहर से गाउं जो लोटे हुए हमारे स्रमिक परिवार हैं उन तक पहुँचे। इसलिए ही मुप्त राशन की योजना को जून के बाद वैसे वो जून महिने में पुरा होना था। लेकिन जून के बाद दिपावली और छट पुजा तक उसको बढ़ा दिया गया है।